हाय गाइस, नमस्कार, welcome है एक बार फिर से हमारी इस Organic green garden चैनल पर, जिसे आप देख रहे हैं अपना प्यारा चैनल यूट्यूब चैनल पर। और साथ में ये उम्मीद भी रखता हूँ कि आप भी स्वस्थ होंगे होंगे हेल्दी होंगे। दोस्तों, हम आज बात करेंगे गुलाब प्लांट्स के ऊपर। बहुत से ऐसे हमारे दोस्त हैं जो चाहते हैं कि जो हमारे घर के घर में जो गुलाब की पौधे हैं उस पर 20 से 50 फ्लावरिंग हो सके। वो चाहते हैं कि हमारे गुलाब के पौधे पर खूब सारे फूल आएँ, फूलों से लद जाएँ। तो इसके लिए हमें थोड़ी सी केयर करनी पड़ती है। कुछ ज़रूरी टिप्स, ज़रूरी जो इंफॉर्मेशन होती है उसे आपको फॉलो करनी होगी, जिससे आपको खूब सारे फ्लावरिंग पा सकते हैं। फ्रेंड जी हाँ, आप एक 12 से 18 इंच के गमले पे इस गुलाब के प्लांट्स के प्लांट पर आप लगभग 20 से 30 फ्लावरिंग एक ही साथ पे पा सकते हैं। इसके लिए हमें प्लांट्स पर कुछ ज़रूरी टिप्स को फॉलो करनी होती है, जिसे आज हम आपके साथ एक छोटी वीडियो पे शेयर करेंगे। फ्रेंड्स, ये वीडियो अगर आप पूरी देखेंगे तो गुलाब को आप अच्छी से केयर कर पाएंगे और बहुत ही अच्छी मात्रा में आप गुलाब के पौधे पा सकते हैं। कुछ इस तरह से साइज, जैसे आप देख पा रहे होंगे कि इसकी डंठल भी कितनी मोटी है और फूलों की जो सुंदरता है, जो ब्यूटी है, कितनी ही आकर्षक है। बहुत ही ब्यूटीफुल इस पर फ्लावर आपको लगेंगे, लेकिन थोड़ी सी हमें इसके सॉइल पे काम करनी होगी। और फ्रेंड्स, इस वीडियो पे हम आज आपके साथ शेयर करेंगे कि आप गुलाब के प्लांट्स को किस तरह से रिपोर्ट कर सकते हैं और साथ में इसकी जो ऊपर की ब्रांच है किस तरह से इसे पूर्ण कर सकते हैं। फ्रेंड्स, दोस्तों, गुलाब के ऊपर आप जितनी अच्छी तरह से पूर्ण करेंगे, इसकी पुरानी ब्रांचेज जितनी अच्छी से आप कटिंग करेंगे, उतनी ज़्यादा मात्रा में आपको फ्लावरिंग मिलेगी, जो कि नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक इसकी फ्लावरिंग होती रहती है, जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर आती है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हमारे पास जो गुलाब की प्लांट्स है हमारे पास काफ़ी लॉन्ग टाइम टाइम तक रहे, तो इसके लिए हमें टाइम टू टाइम इस प्लांट्स को कटिंग करनी पड़ती है, पुरानी ब्रांचेस को कटिंग करनी होती है और साथ में जो पुरानी शाखाएँ जो डाइबैक की बीमारी उस पर लग जाती है उसके छटाई करनी होती है। अगर सही टाइम से इसकी गुलाब को रिपोर्टिंग किया जाए और सही टाइम पे पूर्ण किया जाए तो गुलाब पे काफ़ी सारी ब्रांचेस भी बनती है, काफ़ी सारी ब्रांचेस डेवलप होती है और जितनी सारी ब्रांचेस हमारे होगी गुलाब की प्लांट्स के ऊपर उतनी सारे फ्लावरिंग आएंगे। तो इसके लिए हमें प्लांट्स को हर साल रिपोर्ट करनी पड़ती है, क्योंकि मिट्टी के अंदर इसकी जो रूट होती है, रूट बॉल काफ़ी बॉन्डिंग हो जाती है, जिसके कारण रूट इसके मिट्टी से खुराक को एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है। रूट बॉन्ड होने से पौधे को काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है, इसीलिए हमें रिपोर्ट की करने की ज़रूरत होती है। रिपोर्ट करने से फिर से नई रूट बनती है और ऊपर से पूर्ण करने से नए नए ब्रांचेस बनती है और जितने सारे ब्रांचेस बनेंगे इतने उतने ही सारे आपके पास गुलाब की पौधे गुलाब की फ्लावर फ्लावरिंग होंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारी गुलाब इंग्लिश रोज़ की है और आज हम जो जिसे रिपोर्ट करेंगे, जिसे हम इस प्लांट को हार्ड पूर्ण करने वाले हैं, वो देसी गुलाब है, जो कि सालों भर इस पर फ्लावरिंग भी होती है, अच्छी मात्रा में फ्लावरिंग भी होती है और देसी जो गुलाब होती है उस पर परफ्यूम, उस, उस पर खुशबू जो होती है बहुत ही अच्छी होती है। इंग्लिश गुलाब की आकृति जो खूबसूरती होती है बहुत ही ब्यूटीफुल होती है और साइज़ में भी बड़ी होती है, बिग साइज़ की होती है, लेकिन इस पर खुशबू नहीं होती है। खुशबू अगर आपको लेनी है तो देसी गुलाब पे आप ले सकते हैं। इस पर भी काफ़ी सारी फ्लावरिंग होती है। ये जंगली गुलाब की जैसे इस पर फ्लावरिंग आती है, बहुत ही अधिक मात्रा में इस पर फ्लावरिंग होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले इसकी पुरानी जितनी ब्रांचेस है उसे हम कट करेंगे, जिससे क्या होगा, ये पुरानी ब्रांच हम जब इसके पूरी ब्रांच को जब हम कट करेंगे तब यहाँ से नए नए सूट्स निकलेंगे, वो सूट हमारे ब्रांच में डेवलप हो जाएगी। जब पुराने से नई ब्रांच निकलेगी तो उस पर काफ़ी सारे फ्लावरिंग होगी। तो चलिए सबसे पहले इसको हम सफाई करेंगे। जो अनावश्यक जो पौधे उग आते हैं उसे पहले हम उखाड़ फेंकेंगे। इस तरह से इसको सफाई पहले हम कर लेंगे। फ्रेंड्स, कट लगाने के लिए सबसे बेटर, सबसे अच्छी जगह नोड एरिया के ऊपर जस्ट आपको कट करना है। जैसे ये आप देख रहे होंगे ये नोड एरिया, यहाँ से अगर हम कट लगाएंगे तो इस जगह पे फ्यूचर पे नई ब्रांच निकलेगी, नई ब्रांच डेवलप होगी। तो सब सब जगह पे हमें नोड ही एरिया पे कट लगाना है, जैसे कि मैं आपको दिखलाऊंगा। इस जगह से हमें कट लगानी होगी और जो भी कटर आप यूज कर रहे हैं पहले उसे सैनिटाइज कर ले अच्छी तरह से। अब फ्यूचर में यहीं से एक नई रूट डेवलप होगी। और सेकेंड बात जो हमें ध्यान रखनी है, अक्सर अब गुलाब के प्लांट्स के ऊपर देखते होंगे जो कुछ ऐसे ब्रांच है जो सूख जाते हैं इस तरह से, जो अक्सर ब्रांचेस सूखते हैं। जैसे यहाँ से आप देख रहे हैं ऊपर से सूखते सूखते नीचे की ओर आते हैं, इसे हम डाईबैक बीमारी बोलते हैं, जो अक्सर गुलाब की प्लांट्स पे देखी जाती है। अक्सर ये गुलाब की प्लांट्स पर इस तरह के ब्रांचेस सूखने लगते हैं। अगर इसे हम समय से कट ना लगाएं तो आ, ये धीरे धीरे हमारे प्लांट्स के ऊपर पूरी तरह से हावी हो जाएगी और एक टाइम पे हमारी गुलाब सूख भी सकती है। तो सबसे पहले जो गुलाब के पौधे पे सूखी हुई ब्रांचेस है उसे हमें कट करनी होती है और उसके ऊपर पे हम एक फंगीसाइड जो साफ के नाम से आती है उस पर हम इस कट के ऊपर लगा देंगे, जिससे ये डाई बैक की डाई बैक के जो बीमारी है आगे की ओर बढ़े ना। तो अभी फ़िलहाल हम इस ब्रांच को कट करेंगे, उसके बाद आपको हम फंगीसाइड लगाने के लिए बताएंगे कि किस जगह पे हम फंगीसाइड लगा सकते हैं। कट में अक्सर हम फंगीसाइड लगाने का ज़रूरी जो आ, होती है वो लगानी पड़ेगी। चलिए हम ब्रांच पूरी कट कर लूँगा, उसके बाद फिर से आपके साथ मैं वापस आता हूँ। तो लीजिए दोस्तों, पूरी हार्ड प्रून कर दी। हार्ड प्रूनिंग मतलब प्लांट्स की हर ब्रांच को पूरी तरह से कट कर देना। अब बिल्कुल छोटी प्लांट्स बन जाती है और छोटी प्लांट्स ही अच्छी खूबसूरती लगती है, अच्छी ब्रांच भी बनती है। फ्रेंड्स, अधिक पौधे जो लंबे टॉल हो जाते हैं वो पौधे खूबसूरती भी नहीं देती है, उस पर अच्छी तरह से फ्लावरिंग भी नहीं हो पाती। तो नवंबर और अक्टूबर से नवंबर तक आप गुलाब की इस तरह से हार्ड प्रून कर सकते हैं, तब जाके आपको दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक आपकी फ्लावरिंग गुलाब पे होती रहेगी। कुछ इस तरह से प्रून कर देने से काफ़ी सारी ब्रांचेस निकलती है। तो चलिए इस तरह से हम इसे भी कट कर लेंगे।
तो फ्रेंड देख रहे हैं आप कुछ इस तरह से हार्ड वुड हमने कर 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 दी इस प्लांट्स को, दोनों प्लांट्स को। अब इसे बारी है, इसे रिपोर्ट किया जाए, इसकी रूट बॉल को बाहर निकाला जाए और कुछ रूट को हम कट करेंगे जो कि इस गमले के अंदर में इसकी रूट काफ़ी डेवलप हुई है, जो रूट बॉन्डिंग हो चुकी है। और अब हमें ज़रूरत है साफ़ फंगीसाइड, जिसे आप जानते हैं बहुत आसानी से आपको ये मिल जाएगी। इसकी थोड़ी सी हल्की लिक्विड बनानी है और जिस जगह पे हम कट लगाए हैं, जहां आप देख पा रहे होंगे इस जगह पे कट लगाए हैं, जहां जहां हमको कटिंग लगानी इसकी एक लेयर चढ़ा देनी है ताकि इसकी फंगस इस पर अटैक ना कर सके और हमारे प्लांट्स को जो डाईबैक की बीमारी है इससे आगे ना बढ़ सके। इसके लिए हमें फंगिस फंगिसाइड का एक परत चढ़ानी होती है। तो चलिए फ्रेंड, इसकी रूट बॉल को बाहर निकाला जाए। थोड़ी सी मेहनत लगेगी हमें, हल्की हल्की पूछ करनी होगी, हल्की सी इसी तरह हमें रूट बॉल को बाहर निकालनी होगी। तो कुछ इस तरह से हमारी रूट बॉल बाहर निकल आई है दोस्तों। और आप देखते हैं, आप देख सक रहे हैं, हाँ, देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, इसकी काफ़ी रूट डेवलप हुई है जो कि बॉन्डिंग होनी चालू हो चुकी है। रूट बॉन्ड जब होती है तो हमारे पौधे को अच्छी तरह से न्यूट्रिशन नहीं मिल पाती है। जब धूप डायरेक्ट गमले पे पड़ती है तो इसकी रूट गर्म होती है, जिसके कारण पौधे हमारे बर्न होना शुरू हो जाते हैं। इसके लिए हमें आप चलिए इसे हाँ थोड़ी सी रूट को कट भी करेंगे। लगभग साठ से सत्तर परसेंट इसकी रूट को हम काट देंगे। बिल्कुल सावधानी पूर्वक कट करनी होगी कुछ इस तरह से। तो आप देख रहे होंगे दोस्तों कितनी सारी इसकी रूट है। ये तो टैब रूट थी, लेकिन टैब रूट कट करने से कोई दिक्कत नहीं है। इसकी ज़रूरी जो फूड जो इसे फीड को प्रोवाइड कराती है, ये हमारे फेवरेट रूट जो कि आप देख पा रहे होंगे, ये पतली पतली रूट जो है इसे हम फेवरेट फेवरेट रूट बोलते हैं। ये छोटी रूट ही पौधे को न्यूट्रिशन को प्रोवाइड कराती है, जो ज़रूरी पोषक तत्व होते हैं। यही रूट हमारे प्लांट्स को हाँ पौधे के ऊपर पूरी ब्रांचेस पे फ्लो करती है। तो दोस्तों कुछ इसकी रूट बॉल आप देख पा रहे होंगे, मैंने लगभग 80 परसेंट इसकी रूट को कटिंग कर चुका हूँ और अब ये बहुत आसानी से हमारी गमले पे ग्रोथ तेज़ी से करेगी। और इस एक बार फिर से इसकी मिट्टी को मैं रिस्टोर करूँगा, फिर से इस मिट्टी को पावरफुल कर दूँगा। दोस्तों मिट्टी हमारी कभी ख़राब नहीं होती है, एक बात आप ये नोट कर लें। बस मिट्टी को प्रॉपर खाद को हम एक बार इसे प्रोवाइड करा दें तो हमारी प्लांट्स काफ़ी अच्छी ग्रोथ भी करेगी। इस पर फिर से हम काउ डंग जो गोबर की खाद होती है या वर्मी कंपोस्ट फिर से इसे डाल देंगे तो ये मिट्टी फिर से हमारी पावरफुल हो जाएगी और अच्छी हमारे जो प्लांट्स के जो ग्रोथ है काफ़ी अच्छी होने लगेगी। चलिए फिर से इसे हम सफाई करेंगे।
तो फ्रेंड देख पा रहे होंगे हमारी मिट्टी कितनी भुरभुरी है, पोरस है। गुलाब की मिट्टी अगर बारीक इस तरह से भुरभुरी होगी तो बहुत अच्छी हमारे प्लांट्स को ग्रोथ होती है। इसकी रूट जो होती है बहुत तेज़ी से डेवलप करती है इस तरह की मिट्टी पे, इस तरह की सॉइल पे। तो चलिए दोस्तों, ये हमारी लीव्स खाद जो पत्ती की खाद होती है, एक मात्रा इस पर हम ये डालेंगे पूरी अच्छी तरह से। देखा। अब दूसरी नंबर पे जो है वर्मी कंपोस्ट, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये वर्मी कंपोस्ट है जो कि बाज़ार पे आपको बहुत आसानी से मिल जाएगी। इसे हम केचुए खाद के भी नाम से जानते हैं। वर्मी कंपोस्ट गुलाब के लिए बहुत ही अच्छी होती है, ये बिल्कुल ऑर्गेनिक खाद है और हमारे पौधे को काफ़ी तेज़ी से बूस्ट करती है। और पौधे के जो प्लांट्स के अंदर जो फ्लावरिंग होती है कुछ इस तरह से बड़े साइज पे भी फ्लावरिंग होती है। तो ये बिल्कुल ऑर्गेनिक है, इसे आप अधिक मात्रा भी डाल देंगे तो किसी तरह की दिक्कत नहीं हो सकती है। अगर आपके पास ये वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो आपको गोबर की खाद लेनी जो काउ डंक होती है, लेकिन जब आप गोबर की खाद ले तो बिल्कुल डीकम्पोज होनी चाहिए, फुल्ली डीकम्पोज होनी चाहिए, जो गली सड़ी हो, जो कि करीब एक से डेढ़ साल की होती है, वो गोबर की खाद आपकी प्लांट्स को अच्छी न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराएगी। या आप अगर आपके पास कंपोस्ट गोबर की खाद फुली डिकम्पोज नहीं है तो बाज़ार से आप ये वर्मी कंपोस्ट ले लें और लगभग 50 ग्राम की मात्रा आप डाल दें एक 12 इंच के गमले की। मैं आ, गमले का मैं एक प्रोसेस बता रहा हूँ। ये हम दो खाद कंपोस्ट कंपोस्ट डालें या लीफ खाद की कंपोस्ट डाल दें और दूसरी में आपको गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट डाल दें। दो खाद आपकी हो गई है। और अगर आपके पास बोन मील है तो बोन मील भी आप डाल सकते हैं। बोन मील में काफ़ी अच्छी मात्रा में कैल्शियम और फास्फोरस की एक अच्छी मात्रा होती है, तो प्लांट्स को अच्छी न्यूट्रिशन मिल पाती है। लेकिन जब हम वर्मी कंपोस्ट खाद देते हैं तो इस पर सभी तरह के पोषक तत्व तो इस पर मौजूद होते हैं, जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाशियम। और जो माइक्रो न्यूट्रिशन भी जो होती है वो, वो इन जो हमारे वर्मी कंपोस्ट है अच्छी मात्रा पे होती है, तो आप इसे भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारे खाद जो है, दो तरह की खाद इनफ है अभी के लिए फ़िलहाल। जब हमारे पौधे ग्रोथ पे आ जाएगी और कुछ स्टेज इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी तब हम आपके साथ फिर से एक वीडियो बनाएंगे कि, कि जो हमारे प्लांट्स के ऊपर जो फ्लावरिंग होगी उसकी साइज़ किस तरह से बढ़ाई जाए और कौन सी खाद इस पर डाली जाए। तो जब हमारी फ्लावरिंग के स्टेज पे आएगी तो तब मैं आपके साथ एक वीडियो फिर से शेयर करूंगा कि किस तरह की खाद और इस पर आप ऐड कर सकते हैं। लेकिन ये खाद इस प्लांट्स के लिए काफ़ी इनफ है। अगर आप चाहते हैं कि पौधे की जो हमारे गुलाब की फ्लावरिंग जो आती है थोड़ी सी बड़ी साइज़ आनी चाहिए तो इस पर और भी खाद कुछ हमें ऐड करनी होती है। फ़िलहाल इसकी सॉइल मीडिया हमारी तैयार है। तो फ्रेंड चलिए अब हमें गमले की ड्रेनेज जो सिस्टम होती है उसकी अच्छी सिस्टम हमें बनानी होगी।
तो इसके लिए ड्रेनेज होल को हमें बंद करनी होगी किसी कंकड़ के माध्यम से, या हमने जो गमले जो टूटते हैं उस उस छोटे हुए टुकड़े को आप डाल सकते हैं। हमारे पास ये कोको कॉयर है, तो ये कोको कॉयर बहुत ही अच्छी ड्रेनेज सिस्टम बनती है। अब इसे हम उसके ऊपर से एक बार मिट्टी डालेंगे, इस तरह से मिट्टी डालेंगे और हल्की सी पूछ करने हैं ताकि जब हम पानी इस पर डालेंगे तो ड्रेनेज होल के माध्यम से कुछ मिट्टी हमारे फर्श पे बाहर निकल आती है। तो जब हम इस तरह से हल्की सी पूछ करेंगे, हल्की मिट्टी डाल के, तो जब पानी डालेंगे तो ये पानी के साथ हमारी मिट्टी नहीं निकलती है। इसलिए सबसे पहले हमें हल्की सी इस तरह से पौश करनी होगी और फिर इस पर हम मिट्टी फिल करेंगे। अब आधी हमने मिट्टी को फिल कर ली है और चलिए अब हम इसे ट्रांसप्लांट करेंगे अपने गमले को, सॉरी प्लांट्स को। कुछ इस तरह से रूट बॉल सेंटर पे हमें लगानी होगी और फिर से इसके चारों तरफ जो हमारी बारीक मिट्टी है, जो हमारी सॉइल है, इस पे पूरी तरह से फिल करेंगे। पूरी अच्छी तरह से मिट्टी को फिल करनी होगी। कुछ इस तरह से आप हल्की हल्की पूछ करनी ताकि मिट्टी पे जड़ जो हमारी रूट है अच्छी तरह से पकड़ बना पाए। दोस्तों एक बात और नोटिस करनी है, मिट्टी हमें पूरी गमले पे इस तरह से फिल नहीं करनी है, कुछ इस तरह से हल्की जगह छोड़नी है ताकि जब हम वाटरिंग करें तो अच्छी तरह से हमारे पानी यहाँ से रुक पाए और पूरी रूट बॉल के अंदर, रूट के अंदर तक पानी को पहुँच सके। अगर हम पूरी मिट्टी फिल करेंगे तो पानी हमारे यहाँ रुक नहीं पाएगी, सीधे ज़मीन पे फर्श पे निकलेगी, जिससे हमारी मिट्टी भी बाहर निकल आएंगे। तो इसलिए हमें आप चलिए अब इस पर हम वाटरिंग करेंगे। पूरी प्रोसेस हमारी हो चुकी है। तो चलिए अब इस पर हम अच्छी तरह से वाटरिंग कर लें ताकि मिट्टी में जो इसकी रूट बॉल है अच्छी तरह से पकड़ बन सके। तो चलिए अब जहाँ जहाँ हम कट लगाए थे, ये फंगिस जो साइड है, आप थोड़ी सी लिक्विड हम बनाएंगे जो कि आपके सामने में हमने थोड़ी सी पानी डालकर थोड़ी सी गीली कर लिया और सब कटिंग की जगह पे इस तरह से हमें लगानी होती है ताकि इसके अंदर किसी तरह का फंगस का अटैक ना हो सके और हमारे प्लांट अच्छी तरह से ग्रोथ के स्टेज पे आ सके। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे इस तरह से हर कटिंग जगह पे हमें इस तरह से फंगिसाइड का एक लेप, एक परत चढ़ानी होगी। तो अब आपको नोटिस करनी है, इस ये गुलाब आपको ऐसी जगह पे प्लेस करनी है जहाँ सूरज की जो धूप है डायरेक्ट इस पर नहीं मिल सके, डायरेक्ट धूप इस पर आ, नहीं आए, उस जगह पे इसे प्लेस करें। लगभग आप पाँच से सात से आठ दिन तक आप उस शेड एरिया पे रखें जहां फुल ब्राइट लाइट हो, जहां पर सूर्य सूर्य की जो ब्राइट लाइट होती है वो उस जगह पे ये गुलाब की प्लांट्स आप वहां पर रखें। आप इसे सीधे धूप में रख सकते हैं, लेकिन आप ये याद रखें कि गुलाब को जो अधिक धूप की पसंद जो धूप करती है वो विंटर सीजन की जो धूप होती है, जो ठंडक वाली जो जो ठंड के दिनों में जो धूप होती है, जैसे नवंबर, दिसंबर, जनवरी की जो धूप होती है, वो धूप gulab को बहुत ही पसंद है। ऐसे धूप में इसको एक टेम्परेचर भी अच्छी मिलती है और ह्यूमिडिटी लेवल भी बनती है, जिससे हमारे gulab की जो पौधे हैं उस पर स्टैम्प, जो फ्लावर की जो स्टैम्प होती है, इस तरह से मोटी भी बनेगी और बिग साइज पे फ्लावरिंग भी होती है। फ्लावरिंग होने के लिए एक अच्छी आइडियल टेम्परेचर चाहिए होता है gulab को, जो कि विंटर सीजन के लिए परफेक्ट सीजन होती है gulab की। इसलिए gulab gulab जो हमारे हैं विंटर सीजन में इसकी फ्लावरिंग अच्छी अधिक मात्रा पे होती है और gulab के पौधे में ढेर सारे फ्लावरिंग भी होती है। इसलिए इसलिए हमें ज़रूरत होती है विंटर सीजन में अक्टूबर से नवंबर तक gulab की हर तरह से पूर्ण, हर तरह से कटिंग कर लिए कर लिए जाए ताकि हर ब्रांचेस निकले और खूब सारे हमें हमें gulab के प्लांट्स पर फ्लावरिंग मिल सके। दोस्तों यकीन मानिए, अगर इस तरह की प्रोसेस आप अक्टूबर से नवंबर तक आप अपने gulab पर करेंगे तो आपकी जो gulab के पौधे हैं, आपके घर पे जो gulab के प्लांट्स है, उस पर फ्लावरिंग से लद जाएगी, पूरी फ्लावरिंग, पूरे पौधे पे फ्लावरिंग ही फ्लावरिंग मिलेगी। ऐसा इसलिए कि हमने हर जगह से स्टेम को कटिंग कटिंग कर दी है और अब हर कटिंग के जगह से नई नई ब्रांच निकलेगी। जितनी सारी ब्रांच निकलेगी उतनी सारी फ्लावरिंग होगी। और ये देसी gulab है, देसी gulab में अक्सर ही gulab की जो संख्या है काफ़ी अधिक होती है और इस पे जो ज़रूरी पोषक तत्व थे, जो न्यूट्रिशन पौधे के लिए चाहिए, वो प्रॉपर रूप से हमने इस पर अच्छी तरह से मिला मिला दिया है, जो कि टाइम टू टाइम इसको आ, मिलता रहेगा। और गोबर की जो खाद है वो बहुत स्लो स्लो रिलीज भी होती है और पौधे को आहिस्ता आहिस्ता न्यूट्रिशन मिलती रहती है, जो कि हमारे प्लांट्स काफ़ी अच्छी से ग्रोथ करेगी। तो दोस्तों चलिए, उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो ज़रूर लाइक शेयर कर सकते हैं और चैनल पे नए हैं तो दोस्तों इस इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको हर इन्फॉर्मेशन आपके साथ मैं शेयर कर सकूं। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और आप सुरक्षित रहिए। Thank you so much.